प्रकास अंसलेशन फोटो सिंटेशन कहते हैं अपना भूजल बनाते हैं स्वकोसी कोदे होते हैं इसके लिए प्रकास बनाते हैं यह पत्तियों में प्रक्रिया पूरी होती है बनाने की और पत्ति के हरत लवक हरत लवक यह आपको सहले बता चुका हूं तो अग्रीश करूं यह दौरी जिल्दी वाला यह संचना होती है हमें गरेना बाता हमें यह संचना थे ड 마음에 चितर रख करेंदे हैं और इनने की तो यह वह बघवचन और इसका एक होता है ग्रेयनम और इसको करेंगे ग्रेयनम तो दो तरह की इसको लाइट लिएक्ष्टन रियक्ष्टन यो गरेना में पूरी होती है बने हुए है और शेस्लिल्स भाग रह जाता है इस में इसको कहते इस्ट्रोमा को हैं यह स्टोमा कहते हैं एक इन हमें पीठिका कहते हैं तो पीठिका वे डार्क रियक्शन होए पीठिका में फूर्ण होता है आप को बता चुका हूं कि प्रकास सैसे इस तुरे का प्रकास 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 संसरेशी सक्तिरी कारक 600 400 से 680 या 700 तक रहता है तो प्रकास करिया और प्रकास करिया दिन में होती है यह मैं आपको पहले पूर्ण बता चुका हूं इसमें जो पत्तियों में जल पाया जाता है उसका जल अपगटन होता है और एचाइन प्राप्त होते हैं तो एचाइन एडिपी एस्टू से जुड़ते हैं और एडिपी एस्टू बन जाता है तो एडिपी एडिपी यह फॉस्फोरिलीकर्ण कहलाता है अर्था एडिपी एस्टू और टू एचाइन एस्टू और एटिपी गनलवाण फॉस्फोरिलीकर्ण कहलाता है यहीं आगे जाकरके अप्रकास के लिए मद्यस्त्र का कार्य करता है और इसमें यह दो का निर्माण होता है आगे जो अप्रकास करिया है वह स्ट्रोमा या पीठिका में पूरी होती है और यह प्रक्रिया करताम स्ट्रोमा और निर्माण होता है तो यह केलिए और बेंसन ने इसकी खोज की थी और यह अप्रकास में होती है इसके जो चक्त्र है इसमें सीखरी चक्र भी इसको कहते हैं क्योंकि इसमें बनने वाला प्रत्थम इस्ताई योगिक तीन कारवन वाला पीजी यह होता है फॉस्फो ग्लाइस्त्रेग इसे बनता है तो तीन कारवन वाला होता है तीन कारवन वाला यह बनता है पीजी इसको C3 चक्र के कहते हैं और Calvin Benson ने खोज कीती है जिसको Calvin Benson चक्र कहते है तो समझें इसको इसमें क्या होता है CO2 का अपचैन होता है और गुरू कोजिका निमान होता है पुनेर सुनें इसको CO2 के 6 मौल्यूक्यल और H2O के 6 मौल्यूक्यल दोनों चक्र में सामिल होते हैं और ये कार्वाग्सीलेशन पहले से RUBP के राइवलोज बन फायर बाइफोस्पेट या डाइफोस्पेट ये दोनों चक्र में मिलते हैं तो पहला CO2 और H2 मिलकर के PGA का निमान करते हैं फॉस्पोग्लस्रेट आमने तीन कारवण वादाएफ इसलिशन को सी थ्री केते हैं इसके नाम के आधर पर इसमें क्या होता है इसके बाद PGA बनने गे बाद इसका फॉस्पोर्रिव करने इसमें इसमें एक प्रक्रिया और है इसमें 12 ATP और क्या होता है 12 ADP और PIA convert हो जाते हैं माने उर्जा मुक्त होती है और ATP ADP में बदलता है यह यह यहां पर step है और 13 dye PGA का नमाण होता है 13 dye phosphoglycele gaset का नमाण होता है यह यहां पर बनते हैं इसके बाद यह रेडक्शन की प्रक्रिया होती है इसको अब चैनर कहते हैं यहां पर इस रेडक्शन के बाद 3 PGA बनता है फॉस्को ग्लाइक्स रेल्डी हाइड बड़ा सकते हैं हिंदी में इसको यह कहते हैं फास्को ग्लाइक्स रेल्डी हाइड ग्लाइक्स रेल्डी हाइड यह रेडक्शन होता है और 12 एने डी पी एच और यह अप्चैन हो जाता है इसका किसमें एने डी पी एच और एच आइन का एने डी पी में अप्चैन होता है और 3 PGA माने 3 फॉस्को ग्लाइड के बारे मॉल्यूक्यल का निर्माण होता है यह आगे चल करके यह 3 PGA माने 2 मॉल्यूक्यल क्या करते हैं इसे चक्र से बाहर आते हैं और स्कूर डांन करते हैं तो आपसे का मुख में प्रॉडक्ट भुलूकोर होता रहता है चक्र चलता रहता है और स्कूरों निकलता है दो और स्कूरों से बन जाता यह यह अगे क्या होता है 3 PGA कुन धो यह 5 जाइलोर फॉस्पेट में बदलता है चार मॉल्यूकिल और फाइलोर फॉस्पेट के दो मॉल्यूकिल यह बिलते हैं और यह आरियू बीपी यह पुने उत्पत्ती होती है क्योंकि यह आरियू बीपी यहां पर पुने सक्त्री होगा आरियू दिद्धी उत्पत्ति यहां से ह इस पुने वत्पत्ति होती है यहां पुने वत्पत्ति हो जाती है और यह फिर आगे जागर करके चक्र आगे बढ़ता है तो राय विलोज यहां पर पुन है फोस्फोर रिली करने कर लिए होती है और आगे यह चक्र आगे चलता है राइवलोज बंफाय डाइफोस्पेट में बदलता है चेवलू के और पुने हैं यहां पर एडीपी और पी आई प्राप होती है एडीपी ठूटती है जैसे पहले यहां पर हुआ है 12 एडीपी 12 एडीपी और प्राप फोड़ियां एक है यहां सिक्सेटी भी इसलिए मैटीपॉंड्रीयां को पावरावस घ्र केहते है अटीपी एडीविटीडिक्षपेट ADP, adenosine diphosphate में तूटती और उर्जा मुक्त होती है, तो यह दो बाग है इसमें, तो यह 6 ADP बने हैं, और यह के लिए आगे चलती है, राइलोज 15 diphosphate का नमान हो जाता है, उन्हें यहाँ पर एक कार्बॉक जिली करण होता है, और उन्हें इस चक्र में सामेल होता है, CO2 और H2O, उन्हें चक्र चलता है, PGA, पिले, PGA यहाँ पर, उन्हें PGA, और यह चक्र चलता रहता है, यह जायलोग, और यह यहाँ पर, RDPP, उन्हें उत्पत्ति, फॉस्पराइलेशन, उन्हें राइलोज, और यह चक्र चलता रहता है, और यह गुलूपोजिता नमान होता रह जैसा कि मैंने रियक्शन में आपको पहले बता चुका हूं कि 6CO2 जैसे बेसिक चीज़ क्या है 6CO2 पिलस 12H2O यहां पर है सनलाइट्स सूर्ण का प्रकास और प्लोगों प्लोगों यहां क्या होता है अब क्या है अब प्रकास क्रिया में प्रकास क्रिया में केवल जो ग्रेना में होती है करता है और यह फॉस्पूराइजेशन के द्वारा यह क्रिया पूरी होती केल्विल बेंजन चक्र कहते हैं इसके बाद आगे वाला इसमें प्रकास अंसलेशन को प्रवाइद करने करते वाले कारक में एक में पॉइंट रहता है वह है ब्लेक मेंस का सीमाकारी कारक क्या कहता है कि किसी भी प्रक्रिया में वह है जैसे प्रकास अले सब्सक्राइब स्चेमात्रह शुर्ण का फूर्ण करता है जो सबसे निमनिश्ट में वहता है तो इस प्रक्रिया में प्रकास है सबसे कम मात्रा में पाई जाती है इसलिए सीमाकारी कारक होटा है और जादे मात्र बढ़ेगी स्यूंटू का तो हर्म पूल होता है इंजान निस्क्री होते है एस रीडिवर्थी इससे यह नहीं होती तो इसका होता है इस नहीं प्लेक मेंस का सीमा कारी का रखे थे यह आज का टॉक्ट रहा अपरगास के दिया वाला और यह इसको आप यार क है जाइन— Кар स्थ्ष्ष्ष्ष्ष्राइस. बोगया जए टोगया जोगया